हे गाइस आज से मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Berserk Of Gluttony. ये बिल्कुल नई एनिमे है। ये इसी का एनिमे ना होते हुए भी एक इसी का एनिमे की फील दिलाएगी। फिलहाल काफी अच्छी एनिमे है, चलो स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्ट में हम लोग देखते हैं यहाँ पे कुछ यहाँ पे गॉब्लिन्स टाइप के क्रीचर्स होते हैं जो कि एक बंदे पे यहाँ पे अटैक कर रहे होते हैं। अब ये बंदा जो होता है इनको बीच से बहुत ही इजिली काट रहा होता है, जैसे ही काफी ज्यादा पावरफुल हो। और जैसे जैसे ये काट रहा होता है ना, ये बोलता है कि मुझे और चाहिए। फाइनली हम लोग इनका फेस देखते हैं जो कि काफी ज्यादा क्रीपी दिख रहा होता है। फिलहाल ये वहाँ पे जितने भी गॉब्लिन्स होते हैं उनको सबको काट देता है और मार देता है। और हम लोग देख पाते हैं कि इसके पास एक स्वॉर्ड है और इसने मास्क पहन रखा है। फिलहाल नेक्स्ट में हम लोग यहाँ पे एक बुल कार्ट को देखते हैं जिसपे एक बंदा भाग रहा होता है क्योंकि उसके पीछे जो एक गॉब्लिन्स पड़ चुके थे। अब भाई ये गॉब्लिन जो होता है वो अपने बाकी साथियों को भी बुला लेता है और सारे सारे इसके पीछे भाग रहे होते हैं। ये बंदा बहुत ही तेज अपनी यहाँ पे बुल कार्ट भगा रहा होता है, लेकिन फिर भी इसके जो गॉब्लिन्स है पीछे आ जाते हैं और ये बोलता है ओ नहीं, अब लगता है कि मैं बच नहीं पाऊंगा। तभी इसकी यहाँ पे बुल कार्ट के ऊपर एक गॉब्लिन चढ़ जाता है और ये काफी तेज यहाँ पे मदद के लिए पुकार लगाता है कि कोई भी हो तो इसकी हेल्प कर दे। तभी वो गॉब्लिन नीचे गिर जाता है जैसे कि उसके ऊपर किसी ने हमला करा हो। और हमें मालूम पड़ता है कि यहाँ सामने से कुछ वॉरियर्स आते हैं इसको मारने के लिए। ये लोग बोलते हैं फिक्र मत करो, हम आगे हम सब लोग हैंडल कर लेंगे। ये लोग कुछ गॉब्लिन्स को यहाँ पे एरोस भी मारते हैं जिससे वो गॉब्लिन्स नीचे गिर जाते हैं। बाकी ये बंदा बोल रहा होता है ध्यान रखना, जहाँ पे एक गॉब्लिन है वहाँ पे हंड्रेड गॉब्लिन्स तो होंगे ही होंगे। एंड ये ज्ञान देते हुए वो सारे गॉब्लिन्स को मार रहा होता है। हम लोग देखते हैं कि ये बंदा भी जो होता है ना अपनी तलवारबाजी बहुत अच्छी कर लेता है एंड इसने भी बहुत इजिली गॉब्लिन को बीच से काट दिया। बाकी इस बंदे को देखो, ये तो गॉब्लिन से भी ज्यादा बड़ा है। फिलहाल ये भी इनको काफी इजिली मार देता है। अब एक्चुअली में ये जो है ना, ये है गॉब्लिन हंटर्स और ये लोग ना इन गॉब्लिन्स को ही मार के अपना खाना पीना और जो पैसे होते हैं वो कमाते हैं। फिलहाल यहाँ पे काफी ज्यादा गॉब्लिन हंटर्स आए थे और लगता है कि आज का इनका बंदोबस्त हो चुका है। अब हम लोग इस पूरे के पूरे यहाँ पे किंगडम को देखते हैं जो कि काफी सुंदर होता है। इस किंगडम के यहाँ पे दरवाजे पे एक भिखारी होता है जो खड़ा होता है और वो बोल रहा होता है कि मुझे भूख लगी है। वो बोलता है कि यार कैसी किस्मत है मेरी, मेरे को ढंग से खाना नसीब नहीं हो रहा आजकल। और हम लोग यहाँ पे उन्हीं हंटर्स को देखते हैं जो कि गॉब्लिन्स को मार के और अपना जो यहाँ पे पे आउट है वो लेके जा रहे होते हैं। वो बोल रहे होते हैं कि मैं लेवल सिक्स का हो गया और ये बोल रहे होते हैं लेवल सेवन के हो गई हूँ। बेसिकली लोग अपना लेवल यहाँ पे डिस्कस कर रहे होते हैं। ये बंदा बोल रहा होता है कि काश मैं भी एक गॉब्लिन हंटर बन पाता, लेकिन मैं नहीं बन सकता क्योंकि मेरे पास ये मनुष्य स्किल है जिसका नाम ग्लूटनी है, जिसकी वजह से मेरे सारे लेवल वन है और मैं कभी भी हंटर नहीं बन पाऊंगा। अब स्किल के बारे में हमें आगे पता चलेगा। अब हम लोग देखते हैं कि ये लोग हंटर जो है ना मस्त यहाँ पे खाना पीना खा के बैठे होते हैं, बोल रहे होते हैं आज का दिन तो काफी बढ़िया था, हम लोग की काफी कमाई हो गई। तभी यहाँ पे हम लोग तीन होली नाइट्स को देखते हैं जो कि काफी एटीट्यूड में यहाँ पे चल रहे होते हैं और देख के लग रहा था सब लोग इनसे डर रहे हैं। इनफैक्ट जो हंटर्स होते हैं वो भी छुप जाते हैं पता नहीं क्यों, जैसे इनका यहाँ पे दबदबा चलता हो। यहाँ पे एक होली नाइट के पैर के पास एक ऑरेंज आके गिर जाता है, इसका मालिक यहाँ पे माफी मांगते हुए आता है, बोलता है मैं इसको हटा लेता हूँ और मुझे माफ कर दीजिए, लेकिन ये उसको नीचे गिरा देता है मार के और बोलता है तुमने मेरा पैर गंदा कर दिया, तुम्हें शर्म नहीं आई। और ये दूसरी जो होली नाइट होती है वो बोलती है क्या तुम्हें पता नहीं है एक होली नाइट के साथ पंगा लेने का मतलब क्या होता है, सर धड़ से अलग हो जाना, क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता। ये लोग उसको टीज कर ही रहे होते हैं, तभी इनका जो यहाँ पे थर्ड बंदा होता है वो बोलता है कि बस करो अब हमारे जाने का टाइम हो चुका है, और ये लोग वहां से चले जाते हैं। ये कहते हैं कि तुम लकी हो। फिलहाल इनसे सारे हंटर्स नफरत करते हैं और वो बोलते हैं कि होली नाइट्स का मतलब होता है जो कि हमें प्रोटेक्ट करे, और ये लोग ऑन the other hand हमसे इस तरह बातें करते हैं। फिलहाल हम लोग यहाँ पे अपने यहाँ पे बंदे देखते हैं जिसके पास ये लोग होली नाइट्स आते हैं, वो बोलते हैं ओए फेट तुमने आके रखवाली करी तो ढंग से ना। इसमें बोलता है हाँ मैंने सब कुछ ढंग से करा। और तीसरा वाला बंदा आगे आके बोलता है ये लो तुम्हारा आज का पे आउट, और वो कुछ ब्रोंज की यहाँ पे कॉइन्स आगे फेंक देता है और बोलता है अब उसको उठाओ, आखिरकार ये तुम्हारी मेहनत है, है ना। इसको ये नीचे उठ के आराम से उठाने लग जाता है। अब इसको उठाते हुए देख ये जो बंदा होता है ना ये आगे बढ़ता है और उसके हाथ के ऊपर पैर रख देता है।
और बोलता है, माफ़ करना, लेकिन तुम्हारे जैसे इतने बेकार इंसान को मैं देख भी नहीं पाया। और मैंने तुम्हारे ऊपर पैर रख दिया। तभी उसका पेट में से वापस आवाज़ आती है और ये बंदा बोलता है, तुम्हारे पेट में से आवाज़ आने का मतलब है कि हम तुम्हें ढंग से खाना नहीं दे रहे, ये हमारी बेइज्जती है। और इसी पे इस बंदे ने इसको लात मार के बहुत पीछे फेंक देता है और बोलता है, क्या तुमने सुना नहीं? इस गंदी से पेट की आवाज़ को बंद करो। और यहाँ पे अपना जो बंदा होता है ना, इसका नाम फेट होता है बाय the way. अब फेट अपने मन में सोच रहा होता है कि इस वर्ल्ड में कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास यहाँ पे सुपर पावर्स है जिसको हम स्किल्स कहते हैं, और मेरे पास भी एक स्किल है ग्लूटनी नाम की, लेकिन वो मेरे किसी काम की नहीं। ये बंदी बोलती है, तुम्हारी इस गंदी स्किल के साथ तुम पैदा हुए हो, इसका कोई भी काम नहीं है, तुम एक कचरे से कम नहीं हो, इसलिए खुशी मनाओ कि हम तुम्हें थोड़ा पैसा दे रहे हैं। और ये बंदा बोल रहा होता है कि मैं चाह के भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि ये वर्ल्ड ऐसा ही चलता है, जिसके पास पावर्स है वही यहाँ पे ज्यादा पावरफुल होगा और ज्यादा यहाँ पे पैसा वाला होगा। ये लोग इसको और मारते हैं और कहते हैं कि अपने पालतू कुत्ते को ढंग से समझाना जरूरी होता है, नहीं तो वो ज्यादा ही इधर उधर भागता है। तभी वहाँ पे एक लेडी आती है और वो बोलती है कि बस करो तुम लोग, होली नाइट्स का ये काम नहीं होता। इसको देख के ये लोग बोलते हैं रॉक्सी ये वापस आ गई। ये बोलती है कि होली नाइट्स का मतलब होता है जो यहाँ पे पब्लिक की रखवाली करे, ना कि उनके साथ ऐसा काम करे। इस पे ये लोग जवाब देते हैं कि हम लोग एक गरीब को यहाँ पे काम दे रहे हैं, इसमें गलत क्या है। और ये बोलती है कि इस तरह एक गरीब के साथ बिहेव करना ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और ये सब सुन के ये लोग यहाँ से चले जाते हैं। बाकी रॉक्सी आगे बढ़ती है और उसको अपना हाथ देती है और वो पूछती है तुम ठीक तो हो, तुम्हें ज्यादा कहीं चोट तो नहीं आई। अभी बंदा ऊपर उठता है, देखते है रॉक्सी, वो बोलता है कि मेरे लिए गॉडेस समान है और वो ऊपर उठता है। वो बोलता है नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बाकी यहाँ पे जो रॉक्सी होती है वो अपनी हैंकी निकालती है और उसके ऊपर जो ब्लड लगा होता है उसको साफ करती है। वो बोलती है ये लो तुम्हारा जो ब्लड है वो साफ हो गया। उसको देख के यहाँ पे फेट एम्बेरस होता है। वो बोलता है कि इतना अच्छा ट्रीटमेंट मेरे साथ कोई नहीं करता। बाकी रॉक्सी बोलती है वैसे भी तुम ये जो काम कर रहे हो ये हमारा काम है, इस गेट की रखवाली करना हमारा काम है और तुम करते हो, इसलिए तुम्हें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और वो जो अपना भाला होता है वो वापस ले लेती है और बोलती है कि अगली बार से वो तो अगर तुम्हें परेशान करे तो प्लीज मेरे पास आना। इस पे यहाँ पे फेट बोलता है कि नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, एक्चुअली भाई मेरे को तो इसकी आदत हो गई है, तो मैं यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब लोग नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे फेट अपना डिनर खाने आता है और उसका डिनर बहुत ही सस्ता होता है। लिटरली फेट सोच रहा होता है कि अगर मैंने रॉक्सी बताया होता कि वो लोग मेरे साथ क्या क्या करते हैं और वो उनके पास यहाँ पे ये बात लेके पहुंचती तो उसको पक्का ये लोग उसके साथ बुरा बर्ताव करते हैं और मैं ऐसा नहीं चाहता, इसलिए वो बोलता है कि मैंने ये सब चीजें रॉक्सी से नहीं बताई और अपने अंदर ही रखी, फिलहाल गलती भी मेरी ही है। अभी वहाँ का बटलर आता है और वो बोलता है कि क्या आज उन लोगों ने तुम्हें फिर से मारा, और वो बोलता है कि वो होली लाइट्स कम अब ब्रूटल लोग के नाम से ज्यादा जाने जाते हैं, उनके नीचे जो भी बंदा काम करता है वो एक ना एक दिन अपना दम तोड़ के मर ही जाता है। वो बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम उनमें से एक ना बनो और तुम कुछ करो। फिलहाल हम लोग अब नाइट का सीन देखते हैं जहाँ पे डिनर करके बाहर घूम रहा होता है। वो बोल रहा होता है कि क्यों क्यों मेरे को इतनी खराब स्किल मिली, मेरी इसी गंदी सी स्किल की वजह से मेरे को कोई भी काम नहीं देता। मैं चाहता हूँ कि मेरे पास भी कुछ स्किल हो, मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे को होली नाइट बनना है, लेकिन एटलीस्ट एक क्राफ्ट मैन ही एक ऐसा काम जिससे मैं थोड़े पैसे तो कमा सकूँ। तभी उसको कुछ लोग दिखते हैं जो कि यहाँ पे थीव्स टाइप के दिख रहे थे और वो बोलता है कि नहीं यहाँ पे थीव्स हैं, मुझे जल्दी से रॉक्सी को बताना पड़ेगा। और वो भागते हुए यहाँ पे रॉक्सी के पास आता है और वो बताता है यहाँ गेट के पास से कुछ थीव्स से गुजरे हैं, प्लीज तुम जाके यहाँ पे चेक करो। इस पे रॉक्सी वो बालस को पकड़ाती है, तुम बोलते हैं यहाँ पे तुम खड़े रहो मैं जाके देखती हूँ। और वो वहाँ पे चली जाती है देखने के लिए कि कौन थीव्स है कौन चोर लोग हैं वहाँ पे। अब थोड़ी देर के बाद ही वहाँ से काफी ढेर सारी लड़ाई की आवाज आती है, स्वॉर्ड्स की आवाज आने लगती है और यहाँ पे फेट बोलता है क्या सब कुछ सब कुछ खत्म हो गया। तभी सामने से एक बंदा आता है जिसका हाथ कटा होता है, लेकिन वो भाग रहा होता है। फेट यहाँ पे भागने सोचता है, लेकिन वो बोलता है मैं भाग नहीं सकता, क्योंकि अगर मैं भागा तो रॉक्सी की यहाँ पे जॉब मुसीबत में आ जाएगी। और वो बोलता है कि वो ऑलरेडी इंजर्ड है, मैं उसको इजीली हरा सकता हूँ। और वो आगे खड़ा हो जाता है और वो जैसे ही उसको अटैक कर देता है और वो थीव्स होता है ना, उसको वो भाला घुस जाता है और वो वहीं पे उसका काफी ज्यादा खून निकल जाता है और गिर जाता है। तभी एक स्ट्रेंज आवाज सुनाई देती है हमें, जो कि बोलती है ग्लूटनी स्किल एक्टिवेट हो चुकी है, स्टैट्स इंक्रीज हो रहे हैं। और हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि इसके जो स्टैट्स होते हैं ना वो इंक्रीज हो जाते हैं काफी ज्यादा नंबर से। पेट बोलता है ये ये क्या हो रहा है, ये कैसी आवाज थी। तभी सामने से रॉक्सी भागती हो जाती कि वो कहाँ गया, वो थी। और देखती है कि पेट यहाँ पे काफी डरा हुआ है। वो बोलती तुम ठीक तो हो, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं आई। और तभी पेट को यहाँ पे रॉक्सी के मन की बात सुनाई देती है, जहाँ पे रॉक्सी बोली होती है मैं काफी ज्यादा घबरा गई थी एंड वो ग्लैड है कि फेट को कुछ नहीं हुआ। पेट बोलता है कि क्या हो रहा है, मेरे को इसके मन की आवाज कैसे सुनाई दे रही है, ये सब क्या हो रहा है। तभी बोलते है कि क्या हुआ, तब फेट जवाब देता है कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ। और जैसे ही यहाँ पे रॉक्सी अपना हाथ हटाती है, फेट बोलता है कि आवाज आनी बंद हो गई, ये सब क्या हो रहा है। फेट बोलता है कि इसको मारने का जिम्मा तुम ले लो प्लीज, अगर उन लोग को मालूम पड़ा तो वो लोग मेरे को फिर से यहाँ पे अब्यूज करेंगे एंड मेरे को फिर से यहाँ पे सताएंगे। तो रॉक्सी बोलती है तो फिक्र मत करो, इसको मैं हैंडल कर लूंगी। और वो बोलती तुम्हारी वजह से मेरी यहाँ जॉब बची है, तो मैं तुम्हें एक ऑफर देना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी फैमिली के लिए यहाँ पे काम करो। आखिरकार मुझे नहीं लगता कि तुम चाहते हो कि तुम उनके नीचे अंडर रह के मर जाओ, तो कैसा लगा ऑफर, तुम यहाँ पे एक्सेप्ट करना चाहोगे? तो फेट बोलता है कि उनके अंडर यहाँ काम करके एक ना एक दिन मैं मर ही जाऊंगा, इससे अच्छा कि मैं इतना सुनहरा मौका एक्सेप्ट कर लूं। और वो इससे पहले एक्सेप्ट करता है, वो बोलता कि यहाँ पे रखवाली का काम जो है वो कौन करेगा। इसमें रॉक्सी बोलती कि ये हमारा काम है, ये मत बोलो, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फेट बोलता है चलो ठीक है, आज से मैं तुम्हारे अंडर काम करूंगा। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि फेट अपने छोटे से घर के अंदर यहाँ पे बैठा होता है, सोच रहा होता है कि आज मेरे साथ जो भी हुआ वो सब क्या था, क्या वो टेलीपैथी थी, वो स्किल जो बहुत ही फेमस है, और मेरी बॉडी में ये क्या चेंजेस हो गए, मेरे स्टैट्स ये अचानक से क्यों बढ़ गए, क्या मेरी जो स्किल है वो एक्चुअल में एक्टिवेट हो गई। अगर ऐसा है तो मैं अब मॉन्स्टर से फाइट कर सकता हूँ, तो थोड़ा बहुत पैसे भी कमा सकता हूँ। इसी सोच के साथ फिर दूसरे दिन यहाँ पे स्वॉर्ड्स की दुकान पे आता है कुछ यहाँ पे हथियार खरीदने के लिए, और सोच होता है कि मैं कौन से स्वॉर्ड लूँ। तभी यहाँ पे उसका मालिक आता है शॉप करो, बोलता है कि आपको क्या चाहिए और आपका यहाँ पे बजट कितना है। अब ब्लेड उसको यहाँ पे दो सिल्वर कॉइन दिखाता है और ये बंदा बोलता है तुम गरीब हो, हाँ, मैंने फिजूल में तुम्हारी यहाँ पे तरफदारी कर दी। ब्लेड बोलता है कि ये मेरे पूरे साल की सेविंग्स थी, मैंने सोचा था इतनी इतनी सेविंग्स से एक स्वॉर्ड तो आ ही जाएगी। वो बंदा बोलता है वो देखो बगल में कचरा पड़ा हुआ है, उसमें से कोई चीज चाहिए हो तो ले लो। अब यहाँ पे फिट ऐसा ही करता है, उसमें से वो अलग अलग स्वॉर्ड्स निकालता है और देखता है अपनी नई मिली एबिलिटी से वो देखता है ये स्वॉर्ड बेकार है क्योंकि इसकी स्ट्रेंथ भी नहीं है और इसका डिफेंस भी नहीं है। तो इसी तरह वो साइज स्वॉर्ड देखने लग जाता है अपनी वो नई मिली एबिलिटी की हेल्प से। अभी वो इस जंग लगी वो स्वॉर्ड को निकालता है, वो बोलता है ये स्वॉर्ड यूनिक है। वो बोलता है ये स्वॉर्ड को देख के मुझे अपनी याद आ जाती है। पेट बोलता है कि स्वॉर्ड को देख के ऐसा लगता है इसको लोगों ने इग्नोर कर दिया है इसकी बदसूरत वजह से, और इसकी और मेरी कंडीशन पता नहीं क्यों लेकिन मेरे को बहुत सिमिलर लगती है। तभी ये स्वॉर्ड से आवाज आती है, ए तुम, और फिर यहाँ पे चौंक जाता है ये कैसी आवाज थी, और ये स्वॉर्ड बोलती है कि हाँ मैं ही बोल रहा हूँ ग्लूटनी। और ये बोलता है कि तुम्हें मेरा नाम कैसे पता। बाकी ब्लेड यहाँ पे इसको एग्जामिन करता है, उसको मालूम पड़ता है इसका नाम ग्रीडी है। वो बोलता है अच्छा तुम्हारा नाम ग्रीडी है। बाकी ये ब्लेड जिसका नाम ग्रीडी है वो इसको बोलता है कि मुझे चूज़ करो, मैं तुम्हारी पूरी लाइफ बदल दूँगा। और वो बोलता है, क्योंकि आखिरकार मेरे और तुम्हारे बीच में यहाँ पे काफ़ी सिमिलैरिटीज है। बाकी फेट इसी स्वॉर्ड को परचेज करने की सोचता है, बाकी वहाँ पे वो दो कॉइन्स रख देता है जो उसने लाए थे। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे इसी बंदी बोलती है कि वो गंदी रॉक्सी उसने हमारा पालतू कुत्ता फेट भगा दिया। इस पे ये बोलता है कि फ़िक्र मत करो, फेट की तरह यहाँ पे बहुत लोग हैं और वो इतना ज़्यादा किफायती नहीं है कि उसके लिए हम लोग यहाँ पे रॉक्सी से फाइट कर दें। इसमें ये बोलती है, लेकिन फिर भी वो हमेशा हमारे बीच में आती है, हमारे सारे प्लान्स पे वो फेर देती है पानी। अरे बंदा बोलता है, तुम्हें शायद पता नहीं है, लेकिन वो इस पूरे पूरे किंगडम की फिफ्थ सबसे अमीर और स्ट्रॉन्गेस्ट पावर रखती है, तो उसके साथ भिड़ना हमारे लिए अच्छा नहीं हो सकता। तो वैसे भी उसके साथ हमें अगर यहाँ पे रिवेंज लेना है तो उसके और भी तरीके हैं। इसमें ये हंसती हुए बोलती है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, फ़िलहाल वो फेट हमारे किसी काम का भी नहीं था। अब हम लोग फेट को देखते हैं जो कि यहाँ पे फॉरेस्ट में आया होता है कुछ मॉन्स्टर्स को मारने के लिए, और इसकी ब्लेड जो होती है ना वो बोलती है कंग्रेचुलेशन, मैंने तुम्हारा नाम याद कर लिया। इसे फेट कहता है कि तुम ऐसे कह रहे हो जैसे तुमने मेरे ऊपर उपकार कर दिया हो। फ़िलहाल इसके सामने तुरंत से एक गॉब्लिन आता है जिसको यहाँ पे फेट जो होता है बीच से काट देता है, और इतना ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था ना, वो बोलता है ये कैसे हो सकता है। तभी उसको वो स्ट्रेंज से आवाज वापस सुनाई देती है, ग्लूटनी स्किल वापस एक्टिवेट हो चुकी है और तुम्हारे स्टैट्स जो है वो इंक्रीज हो रहे हैं। तभी वहाँ पे और भी ज्यादा गॉब्लिन्स आ जाते हैं और उसकी जो स्वॉर्ड होती है वो बोलती है तैयार हो जाओ। और हम लोग देखते हैं कि पेट बोल रहा है कि नामुमकिन है, इतने लोग से हम कैसे लड़ेंगे। इस पे उसके स्वॉर्ड बोलती है बस अपने हाथ मूव करो, और एक एक करके यहाँ पे फेट सारे सारे यहाँ पे गॉब्लिन से अटैक करता है और डिफेंड करता है। और भाई एक मैजिकल वे में वो सबको ही हराता जा रहा था, वो सबको बहुत ही इजिली काट रहा था एंड खत्म करते जा रहा था। और जैसे जैसे वो इन गॉब्लिन्स को मार रहा था उसकी वो स्ट्रेंज आवाज़ वापस गूंज रही थी कि ग्लूटनी स्किल एक्टिवेट हो चुकी है और तुम्हारी स्टैट्स जो है वो वापस इंक्रीज हो रहे हैं। बैटल एंड होने के बाद हम लोग देखते हैं कि इसके स्टैट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे। ये बोल रहा होता है ये आवाज़, ये कैसी आवाज़ है और ये मेरे स्टैट्स कैसे बढ़ रहे हैं। बाकी इसकी जो यहाँ पे स्वॉर्ड होती है वो बोलती है तुम्हारा पेट तो भर ही गया होगा। इसमें वो बोलता है कि हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, आज मेरे पूरे दिन मेरे पेट से आवाज़ नहीं आई, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, मैंने बहुत सालों से ऐसा महसूस नहीं करा था। बाकी यहाँ पे फेट पूछता है कि ये ग्लूटेन स्किल कैसे काम करती है तुम्हें पता है क्या? तो उसकी स्वॉर्ड बताती है कि ग्लूटेन स्किल एक्चुअली में एक ऐसी स्किल है जो कि बहुत यूनिक है। नॉर्मली जो लोग होते हैं वो यहाँ पे ज़ॉम्बीज को मारते हैं, मॉन्स्टर्स को मारते हैं, उनका लेवल अप होता है, लेकिन ग्लूटेन स्किल ये जिस बंदे को भी मारती है ना वो उसके पूरे स्टैट्स और उसका लेवल यहाँ पे अपने चुरा लेती है, कह सकते हो तुम लोग। और जिसके पास भी ग्लूटेन स्किल होती है वो काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है और वो चाहे तो वो गॉड के लेवल का हो सकता है। अब फेट बोलता है तुम्हें ये सब कैसे पता? इसमें इसकी स्वॉर्ड बोलती है कि हम में बहुत चीज़ें कॉमन है। बाकी यहाँ पे जो हंटर्स होते हैं वो आ जाते हैं क्योंकि उनको मालूम पड़ता है यहाँ पे गॉब्लिन्स वगैरह हैं। फेट देखते रहे बोलता है कि ये लोग का आना यहाँ बेकार ही होगा क्योंकि सारे गॉब्लिन्स तो मर चुके हैं। बाकी इसकी स्वॉर्ड इसको एक और चीज़ बताती है कि ग्लूटेन स्किल जो है वो बहुत ज्यादा डिवाइन है और गॉडेस है, इसलिए तुम अकेले ही काम करो तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो लोग इसका बुरा फ़ायदा उठा सकते हैं। इसलिए बोलता है मतलब मैं अकेले काम करूँगा। तो इसकी स्वॉर्ड बोलती है नहीं मैं तुम्हारे साथ हूँ। जिससे फेट खुश होता है बोलता है कि मतलब तुम तुमने मेरे को अपना मास्टर समझ ही लिया ना। बाकी यहाँ पे इसकी जो ब्लेड होती है वो बोलती है कि सारे सारे गॉब्लिन्स का यहाँ पे जो कान है उसको कलेक्ट कर लो, आखिर तुम्हें पैसे भी तो कमाने हैं। बाकी यहाँ पे गॉब्लिन्स के कान बेचने के बाद इसको काफ़ी ज़्यादा पैसे मिल जाते हैं। इसमें फेट बोलता है आज तो भरपेट खाना खाऊँगा। और इसकी स्वॉर्ड बोलती है नहीं सबसे पहले तुम मेरे को यहाँ पे रिपेयर करवाओगे, आखिर ऐसे ही मेरा नाम ग्रीडी नहीं है। बाकी यहाँ पे जब फेट आगे बढ़ ही रहा होता है तभी वो एक बंदे से टकरा जाता है और बोलता है ये तुम देख के चलो बेवकूफ़। तो हम लोग उसके साथ एक बच्ची देखते हैं जिससे ब्लेड।
अपनी टेलीपैथी यूज़ करके सुनता है कि वो बच्ची हेल्प मांग रही है और उसकी स्वॉर्ड बोलती है कि तुम क्या करना चाहोगे। सिर्फ़ फेट बोलता है मैं उसको इग्नोर तो नहीं कर सकता। अब हम लोग देखते हैं कि ये यहाँ पे वेयर हाउस के अंदर इस बच्चे को इसने लाया है, वो बोल रहा है कि तुम रो क्यों रही हो, तुम यहाँ पे होली नाइट्स की टॉय बनने वाली हो, तुम्हें तो खुश होना चाहिए। ये सब चीज़ें भाई यहाँ पे फेट पीछे सुन रहा होता है और इसकी स्वॉर्ड बोल रही होती है कि अभी नहीं, अभी टाइम नहीं है अटैक करने का। और हम लोग इस बच्चे को रोते हुए देख रहे होते हैं कि काफ़ी ज़्यादा डरी होती है। फेट बोल रहा होता है कि मैं कुछ और कर भी नहीं सकता, मुझे इसका सामना करना ही होगा। और इसी साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। आप लोग को ये एपिसोड कैसा लगा कमेंट में बताना एंड सब्सक्राइब करो इसका अगला एपिसोड देखने के लिए। बाकी मैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.